Good morning everyone, welcome to my YouTube channel exam hunt. तो गाइस कैसे हैं आप सभी और आप सभी की पढ़ाई कैसी चल रही है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो गाइस आज की सीरीज़ को हम स्टार्ट करने से पहले कल का प्रश्न देखेंगे और फिर आज की सीरीज़ को हम स्टार्ट करेंगे। अगर आपको वीडियो में कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तो चलिए गाइस कल का प्रश्न देखते हैं। विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? When is world nature nature conservation day celebrated? A option है 27 जुलाई, बी ऑप्शन है 28 जुलाई, सी ऑप्शन है 29 जुलाई या डी ऑप्शन है 30 जुलाई। तो गाइस जिन्होंने इसका राइट और सबसे पहले आंसर किया वो हैं रीना यादव जी और अमित एक्सक्लूसिव जी। तो जी हाँ गाइस, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी 28 जुलाई। तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं। <clears throat> वर्ल्ड नेचुरल कंजर्वेशन डे हर साल 28 जुलाई को दुनिया भर में विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस मनाया जाता है। विश्व संरक्षण दिवस हर साल प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण करने के लिए सर्वोत्तम प्रयास के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है। पृथ्वी हमें सीमित मात्रा में ऐसी चीज़ों की आपूर्ति कर, करती है जिन पर हम सभी पूरी तरह से निर्भर हैं, जैसे पानी, हवा, मिट्टी और पेड़ पौधे। तो गाइस अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम अपनी आज की सीरीज़ को स्टार्ट करेंगे। आज का पहला प्रश्न है, यूरोपा क्लिपर मिशन के लिए लॉन्च सेवा प्रदान करने के लिए नासा द्वारा किस अंतरिक्ष एजेंसी का चयन किया गया है? Which space agency has been selected by NASA to provide launch service for Europa Clipper mission? A option है ब्लू ओरिजिन, बी ऑप्शन है स्पेस एक्स, सी ऑप्शन है वर्जिन गैलेक्टिक या डी डी ऑप्शन है बोइंग। तो गाइस आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है option number B space X. तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं। नासा ने यूरोपा क्लिपर मिशन लॉन्च सेवा प्रदान करने के लिए स्पेस एक्सप्लोरेशन टेक्नोलॉजीज कॉरपोरेशन का चयन किया है। बृहस्पति के चंद्रमा यूरोपा की विस्तृत जांच करने वाला यह पृथ्वी का पहला मिशन है। मिशन अक्टूबर 2024 में फ्लोरिडा ने फ्लोरिडा में नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर से फाल्कन हैवी रॉकेट पर लॉन्च होगा।
नासा की Jet Propulsion Laboratory Johns Hopkins Applied Physics Laboratory के साथ साझेदारी में यूरोपा क्लिपर मिशन के विकास का नेतृत्व करती है। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो गाइस, अब हम अपनी सीरीज़ का नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्य कार्यालय द्वारा हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार 2019-20 में बेरोजगारी दर क्या है? As per the recent data released by the National Statistical Office, what is the unemployment rate in 2019 and 20? A option है 6.1%, बी ऑप्शन है 5.4%, सी ऑप्शन है 4.8% या डी ऑप्शन है 3.2%। तो गाइस, आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 48%। तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं। जुलाई 2019 जून 2020 के राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा आयोजित अवधि श्रम बल सर्वेक्षण पर तीसरी वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार 2019-20 में बेरोजगारी दर गिराकर 4.8% हो गई है। 2018-2019 में बेरोजगारी दर 5.8% थी। 2017-18 में 6.1% थी। पिछले वर्ष की तुलना में श्रम संकेतों में 2019-20 में वृद्धि की दर्ज वृद्धि दर्ज की गई है। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के विदेशी मुद्रा भंडार का प्रमुख घटक कौन सा है? Which is the major component of India's foreign exchange reserves? A option है सोना गोल्ड, बी ऑप्शन है विदेशी मुद्रा संपत्ति foreign currency asset, B C option है आईएमएफ के साथ एसडीआर या डी ऑप्शन है आईएमएफ के साथ आरक्षित स्थिति। तो गाइस, आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी विदेशी मुद्रा संपत्ति। तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं।
आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार 16 जुलाई 2021 को समाप्त सप्ताह में भारत का विदेश मुद्रा भंडार 835 मिलियन अमेरिकी डॉलर बढ़कर 612.73 बिलियन अमेरिकी डॉलर के रिकॉर्ड उच्च स्तर को छू गया है। विदेशी मुद्रा अस्थियाँ समग्र भंडार का प्रमुख घटक है। सप्ताह में यह छह मिलियन अमेरिकी डॉलर बढ़कर पाँच सौ अड़सठ दशमलव सात आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। सोने का भंडार में तीन सौ सतहत्तर मिलियन अमेरिकी डॉलर की वृद्धि हुई है। और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के विशेष आहरण अधिकारी में एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की वृद्धि हुई। इसके साथ भारत का चौथा और सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा धारक बन गया है। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तो चलिए गाइस, अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सा भारतीय ओलंपिक में टेनिस एकल मैच जीतने वाला तीसरा भारतीय बना? Which Indian become the third Indian to win tennis singles match at Olympic? A option है सोमदेव देववर्मन, बी ऑप्शन है सुमित नागल, सी ऑप्शन है युकी भांबरी या डी ऑप्शन है रोहन बोपन्ना। तो गाइस, आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है option number B Sumit Nagal. तो आइए इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं। सुमित नागल ओलंपिक संस्करण में पुरुष एकल मैच जीतने वाले केवल तीसरे भारतीय बने और 25 वर्षों में पहली बार जब उन्होंने टोक्यो खेलों में पहले मैच में डेनिस इस्तोमिन को हराया। जीशान अली 1988 में सियोल खेलों में एकल मैच जीतने वाले पहले भारतीय थे, जब उन्होंने पैराग्वे में विक्टो कैबलोरो को हराया था। उसके बाद लिएंडर पेस ने उन्नीस सौ छियानवे में अटलांटा खेलों में ब्राज़ील में फर, फर्नांडो मेलिगेनी को हराकर पुरुष एकल कांस्य जीता। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम अपनी सीरीज़ का नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कौन सा मंत्रालय भारत में कंपनी अधिनियम 2013 को लागू कर रहा है? Which ministry is in implementing the camp Companies Act 2030 in India? A option है वित्त मंत्रालय, फाइनेंस मिनिस्ट्री, बी ऑप्शन है कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय, सी ऑप्शन है एमएसएमई मिनिस्ट्री या डी ऑप्शन है वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज मिनिस्ट्री। तो गाइस आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय, मंत्रालय, कॉर्पोरेट अफेयर्स मिनिस्ट्री। तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें जानते हैं। केंद्र सरकार के कंपनी अधिनियम 2013 के तहत कंपनियों के निगमन से संबंधित नियमों में संशोधन किया है। कंपनी अधिनियम 2013 को लागू करने वाले कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय ने कंपनी नियम 2014 में संशोधन किया है। अधिनियम की धारा के तहत अधिनियम की धारा 16 के तहत मौजूदा कंपनी में एक नया नाम आवंटित करने के संबंध में परिवर्तन किए जाते हैं। बदलाव 1 सितंबर से लागू होंगे। तो गाइस अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम अपनी सीरीज़ का एक स्पेशल क्वेश्चन देखेंगे जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तो चलिए गाइस स्पेशल क्वेश्चन देखते हैं। विश्व बाघ दिवस कब मनाया? When is World Tiger Day celebrated? A option है 29 जुलाई, बी ऑप्शन है 30 जुलाई, सी ऑप्शन है 15 जुलाई, 15 अगस्त या डी ऑप्शन है 26 जुलाई। तो गाइस आपको इसका आंसर हमें कमेंट करके बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। और अगर आपको वीडियो में कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल से नहीं जुड़े हैं तो आप हमें फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जल्दी से जुड़ जाइए। तो चलिए गाइस आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much everyone. अपना ख्याल रखिए, अपने साथ अपनों का भी ख्याल रखिए। Have a good day, take care, bye bye.